प्रश्न संख्या चार, प्रत्येक में आयत की चौड़ाई ज्ञात करें जिसका क्षेत्रफल दिया हुआ है और लंबाई दिया हुआ है। तो प्रश्न संख्या चार का क, तो आयत का क्षेत्रफल क्षेत्रफल बराबर कितना दिया हुआ है, तीन सौ वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है, तीन सौ वर्ग सेंटीमीटर। और देखिए लंबाई, तो लंबाई कितना दिया हुआ है, लंबाई बराबर दिया हुआ है बीस सेंटीमीटर, ठीक है। तो क्या निकालना है, चौड़ाई निकालना है। तो देखिए क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, लंबाई, देखिए लंबाई को हम संक्षेप में इस तरह लिख सकते हैं। देखिए लंबाई को हम ल और बिंदु और एक देखिए इस तरह से गोल करके लंबाई गुना चौड़ाई को भी हम शॉर्ट में बस इस तरह लिख सकते हैं। तो क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई। तो क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, तीन सौ, लंबाई हमें निकालना है, ठीक है। चौड़ाई कितना दिया हुआ है, देखिए लंबाई दिया हुआ है, चौड़ाई हमें निकालना है। तो लंबाई कितना है, बीस गुना चौड़ाई हमें निकालना है। तो चौड़ाई को बस इसी तरह हम लिख देंगे। तो लंबाई चौड़ाई को देखिए शॉर्ट में इस तरह हम लिख सकते हैं, यानी संक्षेप में। तो लिखेंगे अतः चौड़ाई बराबर क्या हो जाएगा, देखिए बराबर के दायां तरफ चौड़ाई के साथ क्या है, बीस गुना में है, तो बीस को हम दायां से बायां तरफ भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, भागा में, यानी तीन सौ बटा बीस, यानी तीन सौ के साथ क्या में हो जाएगा, भागा में। तो देखिए तीन सौ से इसको हम भाग देंगे तो कितना बार में आएगा, तो बीस से देखिए पंद्रह बार में कट गया, ठीक है। तो इसका उत्तर हो जाएगा पंद्रह सेंटीमीटर, क्योंकि चौड़ाई दी, ये लंबाई दिया होता सेंटीमीटर में, तो चौड़ाई भी सेंटीमीटर में ही आएगा, और क्षेत्रफल था तीन सौ वर्ग सेंटीमीटर में। तो कितना आ गया इसका चौड़ाई, पंद्रह सेंटीमीटर। तो लंबाई को हम देखिए, लंबाई को शॉर्ट में इस तरह लिख सकते हैं, यानी संक्षेप में लंबाई और चौड़ाई को। अब देखिए ख, अब ख हल करेंगे। ख में दिया हुआ है क्षेत्रफल, यानी आयत का क्षेत्रफल अठारह सौ वर्ग मीटर, ठीक है। आयत का क्षेत्रफल दिया हुआ है आठ अठारह सौ वर्ग मीटर और लंबाई, तो देखिए लंबाई कितना दिया हुआ है, साठ मीटर, लंबाई दिया हुआ है साठ मीटर। तो क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल, तो आयत का क्षेत्रफल दिया हुआ है अठारह सौ वर्ग मीटर और आयत की लंबाई कितना दिया हुआ है, साठ मीटर। तो आयत के क्षेत्र आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है लंबाई गुना चौड़ाई, ठीक है। तो क्षेत्रफल देखिए कितना है, एक हज़ार आठ सौ बराबर लंबाई दिया हुआ है साठ, चौड़ाई हमें निकालना है। तो इस तरह हम लिख लेंगे क्षेत्रफल के सामने क्षेत्रफल, चौड़ाई के चौड़ाई तो निकालना है, लंबाई की जगह पे लंबाई दिया हुआ है जो जितना, तो अतः चौड़ाई बराबर कितना हो जाएगा, चौड़ाई बराबर देखिए अठारह सौ बटा साठ, क्योंकि साठ गुना में है चौड़ाई के साथ दायां तरफ बराबर के दायां तरफ, तो इसको हम इधर भेजेंगे तो भागम हो जाएगा, यानी अठारह सौ बटा साठ, तो छः तिया अठारह, तो देखिए साठ से कितना बार में कट जाए, तीन बार में, यानी तीस बार में, ठीक है। साठ गुने तीस अठारह सौ, यानी इसका आ गया तीस मीटर। मीटर में आएगा उत्तर, क्योंकि लंबाई मीटर में है, देखिए मीटर में है और आयत का क्षेत्रफल वर्ग मीटर में है, तो चौड़ाई क्या में आएगा, मीटर में आएगा। तो अगर बस ये फॉर्मूला हमें याद रखना है, क्षेत्र आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुना चौड़ाई, उसी से देखिए आसानी से बस जो भी पूछ रहा है उसको निकाल देंगे। ग में ग में दिया हुआ है क्षेत्रफल, यानी आयत का क्षेत्रफल है, ठीक है। तो क्षेत्रफल बराबर कितना दिया हुआ है, बारह वर्ग किलोमीटर, ठीक है। आयत का क्षेत्रफल दिया हुआ है बारह वर्ग किलोमीटर। लंबाई लंबाई कितना दिया हुआ है, साठ मीटर, नहीं माफ कीजिए चार मीटर। तो लंबाई बराबर दिया हुआ है चार किलोमीटर और क्षेत्रफल बराबर बारह वर्ग किलोमीटर। तो क्या पूछ रहा है हमसे, चौड़ाई। तो देखिए पहले आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, यानी सूत्र, क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुना चौड़ाई, ठीक है। क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है बारह, लंबाई है चार, चौड़ाई हमें निकालना है।
तो अतः चौड़ाई बराबर क्या हो जाएगा, बारह बटा चार। देखिए चार गुना में है चौड़ाई के साथ, तो दायां से बायां तरफ जाएगा तो भागा में हो जाएगा, ठीक है। तो चार तिया बारह, तीन बार में कट गया, यानी तीन किलोमीटर चौड़ाई हो जाएगा, क्योंकि लंबाई किलोमीटर में था और क्षेत्रफल वर्ग किलोमीटर में, ठीक है। तो चौड़ाई क्या में आएगा, किलोमीटर में ही, तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन किलोमीटर। घ में, घ में देखिए क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, पाँच हजार पाँच सौ वर्ग मीटर, कॉमा लंबाई कितना दिया हुआ है, एक सौ दस मीटर, ठीक है। लंबाई कितना है, एक सौ दस मीटर। तो चौड़ाई पूछ रहा है, तो पहले हम क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का सूत्र लिख देते हैं, यानी फॉर्मूला कितना होगा, क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुना चौड़ाई। तो क्षेत्रफल कितना है आयत का, पाँच हजार पाँच सौ। तो क्षेत्रफल के जगह पे हम लिख लेंगे बराबर लंबाई कितना है एक सौ दस, चौड़ाई हमें निकालना है, तो अतः चौड़ाई बराबर यहाँ पे बराबर के दायां तरफ क्या है एक सौ दस, चौड़ाई के साथ गुना में है तो इधर भेजेंगे यानी बायां तरफ, तो क्या में हो जाएगा यानी बटा में हो जाएगा पचपन सौ बटा एक सौ दस। तो ग्यारह पचे देखिए पचपन, तो कितना बार में कट गया पचास बार में, एक सौ दस गुने पचास पाँच हज़ार पाँच सौ, तो ये इसका उत्तर आ गया पचास मीटर। इसका उत्तर कितना आ गया पचास मीटर। तो क्षेत्रफल दिया हुआ रहे, लंबाई अगर दिया हुआ रहे तो हम आसानी से चौड़ाई निकाल सकते हैं, ये फॉर्मूला लगा करके क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुना चौड़ाई, ठीक है। अगर एक ही फॉर्मूला बस याद रहे तो देखिए हम सब निकाल सकते हैं। कोई भी अगर दो चीज़ दिया हुआ रहे तो तीसरा चीज़ हम निकाल सकते हैं।